हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गायिका Kavita Krishnamurthy के Lifestyle के बारे में। तो आइए देखते हैं। Kavita Krishnamurthy भारतीय सिनेमा की पार्श्व गायिका हैं, जिन्हें दूसरी लता मंगेशकर के नाम से जाना जाता है। Kavita Krishnamurthy का जन्म पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को दिल्ली में हुआ था। उनका वास्तविक नाम शारदा है। उनके पिता का नाम टी एस कृष्णमूर्ति था, जो कि एच आर डी मंत्रालय में कर्मचारी थे। कविता की शादी वायलिन वादक एल सुब्रमण्यम से हुई। उन्होंने अपने Husband के साथ संगीत संस्थान शुरू किया था, जिसका नाम Subramaniam Academy of Performing Arts है। कविता को संगीत की प्रारंभिक शिक्षा उन्हें घर पर ही मिली। उन्होंने बाद में बलरामपुरी से शास्त्रीय संगीत सीखा। Kavita Krishnamurthy ने सेंट जेवियर कॉलेज से अपनी प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त की। इसके बाद उन्होंने इसी कॉलेज से अपनी बी ए ऑनर्स अर्थशास्त्र में डिग्री हासिल की। उन्होंने आठ साल की उम्र में शास्त्रीय संगीत सीखना शुरू किया। जब वह चौदह साल की हुई थीं तब वह मुंबई आ गईं, जिसके बाद वह लगातार कॉलेज के दिनों में अपने संगीत में मशगूल रहीं। इसी दौरान उन पर म्यूजिक डायरेक्टर हेमंत कुमार की नज़र पड़ी। उन्होंने कविता को एक लाइव परफॉर्मेंस के लिए आमंत्रण दिया। इस लाइव परफॉर्मेंस के बाद कविता की ज़िंदगी पूरी तरह से बदल गई, क्योंकि इस आयोजन में वह पहली बार मन्ना डे से मिली। मन्ना डे के साथ कविता ने एक एड के लिए जिंगल गाया। उन्नीस सौ छिहत्तर के अंत में लक्ष्मीकांत प्यारेलाल के जरिए उन्होंने बॉलीवुड में डेब्यू किया। उन्नीस सौ पचासी में आई फिल्म प्यार झुकता नहीं से उन्हें सफलता मिली। लक्ष्मीकांत प्यारेलाल से मिलने के बाद कविता का बॉलीवुड संघर्ष समाप्त हो गया, जिसके बाद उन्होंने कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। Kavita Krishnamurthy ने बंगाली, हिंदी के अलावा कन्नड़ भाषा में भी गाने गाए हैं। वह हिंदी सहित करीब दर्जन भर भाषाओं में पच्चीस हज़ार गाने गा चुकी हैं। वर्ष दो हज़ार पाँच में उन्हें भारत सरकार द्वारा पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसके अलावा उन्हें चार बार सर्वश्रेष्ठ महिला पार्श्व गायिका के रूप में फिल्मफेयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया जा चुका है। आपको गायिका Kavita Krishnamurthy के जीवन से जुड़ी यह वीडियो कैसी लगी, हमें comment बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। इसी तरह की वीडियो हम अपने चैनल पर हमेशा लाते रहते हैं। धन्यवाद आप सभी मित्रों का।